हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि Group D में जो 17 पोस्ट होते हैं उनका क्या काम होता है, क्योंकि दोस्तों अभी अभी आपने Group D का एग्जाम दिया है दोस्तों, आपका आंसर शीट आ चुका है और अब बहुत बेसब्री से आप रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। और आप ये भी जानने के लिए उत्सुक होंगे कि Group D में कौन कौन सा पोस्ट होता है, कौन सा पोस्ट सबसे अच्छा होता है और हमें अगर जो कौन सा पोस्ट मिलता है तो हमारे लिए सबसे अच्छा होगा। तो दोस्तों इन 17 पोस्ट के बारे में डिटेल से जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप दोस्तों हमारे बारे में ज़रूर जानिए। दोस्तों मैं आपका दोस्त श्रवण कुमार मेहता, जो कि फरवरी 2021 में ट्रैकमैन Group D के पोस्ट पे ज्वाइन किया था, लेकिन दोस्तों अब मैं जीडीसी एग्जाम पास करके जूनियर Engineer Railway में बन चुका हूं, जो कि दोस्तों रेलवे में एक बहुत अच्छा पोस्ट होता है जूनियर। आगे भी दोस्तों आपके लिए इस टाइप का वीडियो लाता रहूँगा, रेलवे से रिलेटेड, रेलवे जॉब से रिलेटेड और भी जानकारी आपके साथ शेयर करता रहूँगा। इसलिए दोस्तों हमारे चैनल को आप जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो Group D का पहला पोस्ट होता है दोस्तों असिस्टेंट वर्कशॉप, जो कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अंदर आता है। उनका उनका काम दोस्तों कार्यशाला में होता है, वर्कशॉप में होता है। उनका काम क्या होता है, कर्मचारियों को एक गाड़ी और वैगन कार्यशाला में तैनात किया जाता है। उनका जो अपॉइंटमेंट है एक वर्कशॉप में होता है। उनका काम होता है जो भी वहाँ पे डब्बा लगे होते हैं, जो भी वहाँ पे सामान होते हैं वर्कशॉप में, उनका देखभाल करने का काम होता है। एक प्रकार से वॉचमैन का काम करना पड़ता है उनको वहाँ पे। वहाँ पे जो भी डब्बा आते हैं, जो भी, जो भी सामान होते हैं, उन सबों को रख रखाव और उनका देखभाल करना, सारी जिम्मेदारी उनकी होती है दोस्तों। अब जानते हैं दोस्तों Group D के नेक्स्ट पोस्ट के बारे में। Group D का दूसरा पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट कैरियर्स एंड वैगन। ये भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अंदर आता है। इसमें क्या होता है कि आपको उनका मेंटेनेंस करना होता है। मेंटेनेंस करने का मतलब है ट्रिप शेड्यूल मेंटेनेंस को बढ़ावा देना, मतलब टाइम टाइम पे क्या होता है कि उनका रिपेयरिंग होता है, उसमें आपको हेल्प करना होता है। ब्रेक पावर सर्टिफिकेट, इसमें क्या होता है कि एक लिमिट होता है कि इतना दूर तक गाड़ी चल गया, उसके बाद उनको ब्रेक को जांच किया जाता है। जितना भी मतलब ब्रेक लगे होते हैं व्हील्स में, उसको जाँच वाँच किया जाता है, उसका सर्टिफिकेट देना होता है जाँच करके। फिर होता है पिट लाइन रखरखाव सुनिश्चित करना। पिट लाइन का मतलब होता है दोस्तों जिस लाइन पे गाड़ी गाड़ी खड़ी होती है और खड़ी होने के बाद धुलती उलती है, वो धुलती उलती है, उसका मेंटेनेंस होता है, उस लाइन को देख रेख करना होता है असिस्टेंट कैरियर्स एंड वैगन को। फिर है इंटरमीडिएट ओवरवेल रख रखाव के लिए जिम्मेदार। मतलब क्या होता है, ओवरवेलमिंग का मतलब होता है कि जो भी सामान कैरी मतलब वैगन में से एक्सचेंज हुआ, जो भी मतलब एक्सचेंज सामान हुआ, पुराना सामान हुआ, उनका देखभाल करना होता है, रख रखाव करना होता है। दुर्घटना राहत ट्रेन रख रखाव के लिए जिम्मेदार, जो भी ट्रेन दुर्घटना होके आया उसका मेंटेनेंस करना, उसका रख रखाव करना, देखभाल करना, ये सब जो काम होता है वो assistant carry and wagon department के स्टाफ का होता है। Group D का तीसरा पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट ब्रिज, जो कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अंदर आता है। इसमें दोस्तों रेलवे प्राधिकरण द्वारा बनाए जाने वाले नए पुलों के निर्माण में वरिष्ठजनों को सहायता प्रदान करना, मतलब जो भी रेलवे के द्वारा पुल बनाया जाता है नया नया, वहाँ पे जो भी काम होता है, सीनियर लोग जो भी काम होते हैं उनका हेल्प करने का काम होता है। हेल्प करने के काम में दोस्तों कुछ भी काम हो सकता है ब्रिज से रिलेटेड।
उचित मात्रा और गुणवत्ता में आवश्यक सामग्री की उपलब्धता के लिए जिम्मेदार, मतलब जो भी सामग्री वहाँ पे घट रहा है उसको आपको देना, ठीक है, उसको अरेंजमेंट करना, उपलब्ध करना काम, मतलब लाने के लिए। जैसे कि मान लीजिए कोई सामान लाना है, उसमें लगाने के लिए, उसमें कोई भी चीज़ करने के लिए आपको मतलब चाहिए सामान, जैसे मिस्त्री लगा हुआ है, कोई भी टेक्नीशियन लगा हुआ है, तो उसको सामान चाहिए, तो वो असिस्टेंट, जो असिस्टेंट होते हैं, असिस्टेंट ब्रिज के वर्कर, वो देते हैं। फिर क्या होता है, जो भी डिज़ाइन तैयार होता है उस डिज़ाइन तैयार करने में उनको सहायता करना होता है। चौथा पोस्ट होता है दोस्तों assistant loco shed diesel mechanical, ये भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अंदर है। इसमें होता है दोस्तों डीजल इंजनों के ओवर ओवरहॉलिंग की देखभाल के लिए कर्मचारी जिम्मेदार होंगे। इसमें क्या होता है दोस्तों कि जो भी डीजल इंजन होता है उसमें जो भी सामान एक्सचेंज होता है, जो भी सामान नया नया लगता है, जो भी सामान वहाँ से एक्सचेंज होकर आता है, उसको देखभाल करना, ठीक है, एक वॉचमैन के रूप में उसको देखभाल करने का काम होता है वहाँ पे। मतलब मतलब असिस्टेंट लोको शेड में जो भी काम होता है उसमें आपको सहायता करने का काम होता है। असिस्टेंट का मतलब ही होता है सहायता करना। इनका काम क्या होता है कि लोको शेड में होता है जहाँ पे डीजल इंजन होता है। तो आपको पता चल गया होगा दोस्तों। अब दोस्तों पांचवा पोस्ट होता है असिस्टेंट डिपुट स्टोर डिपो। प्रमुख मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिग्नल और दूरसंचार कार्यशालाओं के लिए घटकों की खरीद और आपूर्ति करना। देखिए दोस्तों, जो रेलवे में अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं उसमें काम होता है, काम करने के लिए सामान की ज़रूरत होती है, तो जो भी सामान का रख रखाव होता है छोटा छोटा, वो सब डिपो में रखा जाता है। तो वही डिपो क्या होता है कि इन सब डिपार्टमेंट को सामान की आपूर्ति करता है। डिब्बो वैगनों के रख रखाव के लिए जिम्मेदार, जो भी डिब्बे आते हैं, जो भी वैगन आते हैं, उनको वहाँ पे रख रखाव किया जाता है डिपो के अंदर। सहायक में डिपो प्रमुख डीजल और इलेक्ट्रिकल लोकोमोटिव सेट के लिए स्पेयर पार्ट्स की आपूर्ति भी करता है। जैसे कि मान लीजिए कोई भी डीजल है, इलेक्ट्रिकल इंजन है, डीजल इंजन है, उसमें जो भी सामान का ज़रूरत है उस सामान को आपूर्ति करता है डिपो। यानी कि दोस्तों डिपो क्या होता है कि जो भी रेलवे का सामान की ज़रूरत है, जो भी पार्ट्स का ज़रूरत है, उसका रख रखाव डिपो में होता है। उसके लिए जिम्मेदार कौन होता है? डिपो। और उसी में काम होता है असिस्टेंट डिपोट का। अब दोस्तों जानते हैं छठे पोस्ट के बारे में, असिस्टेंट लोको सेट। ये क्या है? इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट का है। इसमें दोस्तों रेलवे विभाग अनुभाग में विद्युत एसएसई विद्युत लोको सेट में 25 केवी एसी इलेक्ट्रिक लोको के ओवरहॉलिंग और असेंबली स्तर के रखरखाव में लगे टीआरएस सेट पर काम करने के लिए जिम्मेदार है। इसमें दोस्तों क्या है कि देखिए इलेक्ट्रिकल इंजन जहाँ पे रिपेयर होता है, इलेक्ट्रिकल इंजन का जहाँ पे काम होता है, जहाँ पे पार्ट्स एक्सचेंज किए जाते हैं, जहाँ पे पार्ट्स का रिपेयरिंग होता है, वहाँ पे दोस्तों एक सहायक के रूप में आपको काम करना पड़ेगा। टी आर टी आर एस में आपको काम करना पड़ेगा। टी आर एस डिपार्टमेंट में उनको मतलब ये जो असिस्टेंट लोको सेट के वर्कर होते हैं उनको हेल्प करना होता है। आपको अगर ये पोस्ट मिलता है तो आपको इलेक्ट्रिकल इंजन में जो भी काम होता है वहाँ पे आपको हेल्प करना होगा। Group D का सातवां पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट पॉइंट्समैन। इसका काम होता है दोस्तों स्विच या रेल रोड पॉइंट्स को संभालने के लिए जिम्मेदारी। इसमें दोस्तों देखिए आपको रेलवे रेलवे रेल ट्रेन जो चलती है, जो रेल होता है, वहाँ पे देखे होंगे कि जहाँ पे ट्रैक चेंज करती है वहाँ पे बहुत सारा ऐसे वैसे गया होता है रेल, वहाँ पे पॉइंट्स होता है। पॉइंट्स का मतलब जहाँ पे दो रेल मिलते हैं उसका देख रेख की जिम्मेदारी पॉइंट्समैन का होता है। और क्या दोस्तों जहाँ पे मान लीजिए ट्रेन ट्रैक को एक्सचेंज करती है, वहाँ पर क्या होता है कि पटरी एक दूसरे से सटते हैं फिर हटते हैं, तो उसकी जो देख रेख की जिम्मेदारी होती है वो पॉइंट्समैन की होती है। फिर दोस्तों यहाँ पर लीवर को नियंत्रित करना, कहने का मतलब है लीवर का नियंत्रित करना, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है। तो लीवर दोस्तों पहले क्या होता था कि अब तो ऑटोमेटिक हो गया जो कि स्टेशन से डायरेक्ट कंट्रोल होता है, लेकिन पहले क्या ऐसे लीवर से खींच के पटरी को एक्सचेंज करना पड़ता था, तो वो भी काम जो होता है वो पॉइंट्समैन करता था। लेकिन दोस्तों अब क्या है कि पॉइंट्समैन को गेट पे ड्यूटी मिलती है, उन लोगों को स्टेशन मास्टर के कॉन्टैक्ट में रहते हैं, गेट को लगाते खोलते हैं और जो भी पॉइंट्स को समय समय पर पॉइंट्स का चेकिंग करते हैं वो लोग जाके। तो दोस्तों पॉइंट्समैन एक अच्छा पद माना जाता है Group D में। अब Group D का आठवां पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट ऑपरेशन, जो कि इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के अंदर है। विद्युत आपूर्ति सुनिश्चित करना है, मतलब ट्रेन चलने के लिए दोस्तों करंट का आवश्यकता होता है, विद्युत की आवश्यकता होती है, तो उसका आपूर्ति करने का जिम्मेदारी है, उससे रिलेटेड जो भी काम है, जो भी काम है उससे रिलेटेड वो आपको देखभाल करना होगा, उसमें सहायता करना होगा आपको। एक वरिष्ठ इंजीनियर की देखरेख में ट्रेन और स्टेशन की बिजली और उपकरणों का रखरखाव करना, मतलब जो भी वरिष्ठ इंजीनियर, सेक्शन इंजीनियर होता है, उनके अंदर में ये सब काम होता है। जब उनके अंदर में ये सब काम होता है तो आपको काम करना पड़ेगा, उनको हेल्प करना पड़ेगा, तो यही काम होता है असिस्टेंट। Group D का नौवां पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट सिग्नल एंड टेलीकॉम। इसमें क्या होता है दोस्तों कि आपको सिग्नल से रिलेटेड काम करना पड़ेगा। आप देखे होंगे दोस्तों कि ट्रेन जो है वो सिग्नल के कंट्रोल में चलती है। वहाँ पे क्या होता है कि आपके सीनियर काम करते हैं तो आपको वहाँ पे साथ में जाना होगा और उनको हेल्प करना होगा। कहीं भी आपका सिग्नल खराब होता है तो वहाँ पे आप सीनियर लोग जाते हैं, आपके जेई जाते हैं, आपके टेक्नीशियन जाते हैं, उनके साथ आपको जाना होगा। जो भी सामान की ज़रूरत पड़ेगा आपको देना पड़ेगा और उनके साथ में हेल्प करना पड़ेगा, जो भी वो बोलेंगे आपको करना पड़ेगा। फिर तो परिस्थितियों के अनुसार ट्रेन ट्रेनों को सिग्नल प्रदान करना। कभी मान लीजिए कि ऑटोमेटिक सिग्नल खराब हो चुका है तो आपको मैनुअली ट्रेन को सिग्नल प्रदान करना पड़ेगा, तो वो भी काम असिस्टेंट सिग्नल एंड टेलीकॉम के वर्कर करते हैं। फिर अब पैनल इंटरलॉकिंग सिस्टम का हिस्सा, ये जो होता है पैनल इंटरलॉकिंग, मतलब पैनल इंटरलॉकिंग कहने का मतलब है कि जो दो प्रकार का होता है, लॉकिंग इंटरलॉकिंग, तो उनका सिस्टम का भी ये क्या होते हैं, हिस्सा होते हैं। कहने का मतलब है वो सिग्नल में होता है ये चीज़, तो उनका भी ये हिस्सा होता है, उनको ये काम करना पड़ता है। फिर लास्ट है दोस्तों ब्लॉक सेक्शन में प्रवेश करने के लिए लाइन क्लियरेंस देने के बाद ड्राइवर को टोकन भी सौंपना है। जैसे मान लीजिए कोई भी कहीं ब्लॉक मिला है, वो ब्लॉक सेक्शन में क्या हुआ कि ट्रेन प्रवेश किया, तो ट्रेन प्रवेश किया ब्लॉक सेक्शन, मान लीजिए कोई काम के लिए ब्लॉक मिलता है तो वहाँ पे क्या होता है कि ट्रेन को धीरे जाना होता है, तो उस सेक्शन में जब ट्रेन घुसती है, उस सेक्शन में ट्रेन जाती है, तो वहाँ पे क्या होता है कि लाइन क्लियरेंस देना पड़ता है ड्राइवर को। तो उसके लिए एक ड्राइवर को कैसे पता चलेगा, तो उसके लिए एक टोकन प्रदान करना पड़ता है जो कि एस एन टी के लोग करते हैं। अब जानते हैं दोस्तों Group D के दसवें पोस्ट के बारे में, assistant T L and A C. इसका मतलब होता है दोस्तों ट्रेन लाइट, टी एल का मतलब ट्रेन लाइट, मतलब ट्रेन में जो भी लाइट लगे होते हैं, जो भी ट्रेन में एसी होते हैं वैगन में, उसमें क्या होता है कि जो भी खराबी आता है तो उसका आपको ठीक करना, उसकी देखभाल का करने का काम आपको करना होता है इसमें दोस्तों। ट्रेन के विद्युत उपकरणों और कनेक्शनों के उचित कामकाज को देखने के लिए, जैसे सिग्नल, एलईडी, एसी नियंत्रक, बिजली आपूर्ति, स्थिरीकरण आदि का उचित कामकाज। तो दोस्तों ये जो है आपका, आपका जो है ये मतलब ये मतलब आपको ट्रेन में रनिंग करना होगा। यहाँ पे आपको है कि ट्रेन के अंदर आपको ड्यूटी मिलेगी, आपको वहाँ पे जाना होगा ट्रेन के अंदर और सारा आपको देखभाल करना होगा, लाइट वाइट सब सही से काम कर रहा है कि नहीं।
Group D का ग्यारहवां पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट ट्रैक मशीन। यही हमारा डिपार्टमेंट है दोस्तों, इसी का मैं अभी ट्रेनिंग करने वाला हूँ। अभी अभी इसमें नया ज्वाइन किया हूँ एक जेई के रूप में। इसमें दोस्तों क्या होते हैं कि हमारे ऊपर एक एसएससी होगा, हम जेई होंगे, हम जेई के नीचे टेक्नीशियन होंगे और Group D के स्टाफ होंगे। तो दोस्तों आप अगर इस सेक्शन में आते हैं तो आप हमारे सेक्शन में आएंगे। तो दोस्तों इनका काम क्या होता है कि मशीन जो भी होता है ट्रैक मशीन, उसमें जो भी काम होता है वो टेक्नीशियन क्या होते हैं कि टेक्नीशियन और Group D के स्टाफ मिल के करते हैं। तो टेक्नीशियन जो भी आपको बोलेंगे, जो भी कहेंगे, उनको हेल्प करना है। ट्रेन जो भी मशीन होता है उसका मेंटेनेंस में आपको हेल्प करना है, वरिष्ठ की देखरेख में। वहाँ पे हम लोग भी रहेंगे, हम लोग देख रेख करेंगे और आप लोग को काम करना होगा। जो भी बोलेंगे हम लोग, जो भी मतलब मशीन से रिलेटेड जो भी काम है आप लोग को करना होगा, आप लोग को हेल्प करना होगा। ट्रैक मशीन के प्रभावी संचालन के लिए आवश्यक उपकरण गैजेटर की उपलब्धता की सुनिश्चित करना। कोई भी सामान का जरूरत पड़ता है मशीन का ठीक करने में तो आपको लाना होगा, उसको उपलब्ध कराना होगा। यह है दोस्तों असिस्टेंट ट्रैक मशीन का काम। इसमें दोस्तों assistant T L N T C, इसमें क्या है दोस्तों कि वो भी एक प्रकार का वो जो पिछला जो पोस्ट था वो क्या था कि उसमें आपको कोई कोई ट्रेन में मिलता है आपको, लेकिन इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें क्या होता है कि कहीं भी कोई ज़रूरत है, जैसे कि कोई रूम में भी ज़रूरत है, कोई क्वार्टर में भी ज़रूरत है, तो वहाँ पे क्या है आपको लाइट का ज़रूरत है, फ़ैन का ज़रूरत है, तो उसका जो उपलब्धता करवाता है, उसमें जो सहायता करता है उस काम में, उसको बोला जाता है दोस्तों assistant T L N T C, जो कि workshop electrical, workshop workshop electrical मतलब वर्कशॉप के अंदर कहीं कोई भी रूम वूम के अंदर लाइट वाइट जो भी ये सब देता है वो भी असिस्टेंट, उसको असिस्टेंट क्या है T L and A C बोला जाता है दोस्तों। इस पर ध्यान मत दीजिएगा, वो पिछला वाला इसमें ये लिखा गया है, बारहवां पोस्ट आपका ये है। यह है assistant T L and T C. रोशनी, बल्ब, पंखे, एसी, डक्ट्स, एसी के तापमान नियंत्रण, स्थिरीकरण और अन्य सभी विद्युत उपकरणों की देख रेख रखाव को देखने के लिए ये सब काम किसका होता है दोस्तों, assistant T L and T C का। तो इसका आपको है दो जगह काम मिल सकता है, एक ट्रेन का वैगन है उसमें, या आपको कहीं भी मतलब रेलवे का जो भी संपत्ति जो भी चीज़ है, मान लीजिए कहीं रूम है, कहीं स्टेशन है, वहाँ पे ख़राब होता है तो आपको ठीक करने जाना होगा। Group D का तेरहवां पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट वर्क्स। सभी प्रकार की रेल परिसंपत्तियों जैसे डिब्बों का निर्माण, ट्रेनों के प्रत्येक उपकरण, प्लेटफॉर्म सेट आदि के निर्माण विभाग में नामांकित। इसमें क्या है दोस्तों वर्क्स डिपार्टमेंट। वर्क्स डिपार्टमेंट कहने का मतलब है कि निर्माण वाला, जैसे कहीं नया क्वार्टर बन रहा है, नया कहीं पे स्टेशन बन रहा है, नया प्लेटफॉर्म बन रहा है, तो जो जो भी चीज़ वहाँ पे ज़रूरत है, ठीक है, वहाँ जो भी चीज़ ज़रूरत है वहाँ पे आपको उसका उपलब्धता करवाना होगा, वहाँ पे आपको जाके सहायता करना होगा। जो भी वहाँ पे वरिष्ठ होंगे, जो भी आपको बोलेंगे वो आपको काम करना पड़ेगा। उन्हें भारतीय रेलवे की बेहतर के लिए नए डिजाइन तैयार करने होंगे। उन्हें और भी क्या करना है कि भारतीय रेलवे को जो भी अच्छा बनाने के लिए जो भी डिजाइन तैयार होगा उसमें आपको। Group D का चौदहवां पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट ट्रैक्शन डिस्ट्रीब्यूशन। आप देखे होंगे दोस्तों कि टीआरडी, आप देखे होंगे कि उसमें टीआरडी जो ऊपर में लाइन क्या होता है, वो जो क्या होता है वो डिस्ट्रीब्यूट क्या होता है ट्रेन को चलने के लिए, उसमें क्या होता है उसकी देख रेख के लिए, उसमें जो भी काम होता है उसमें सहायता के लिए आपको नियुक्त किया जाता है। उसमें काम होता है दोस्तों विद्युत लोकोमोटिव, जो भी चीज़ है वे विद्युत से रिलेटेड ऊपर का, उसमें आपको देख रेख करना होता है, उसमें जो भी सामान लगा होता है, electrical multiple units EMU, फिर होता है यूएमयू, यूएमयू ये भी इलेक्ट्रिकल का विभाग है। और मेन लाइन मेमो, मेमो जिसको बोला जाता है main line electrical multiple unit, MEMU जो ट्रेन चलती है, जैसे विद्युत संपत्तियों का रखरखाव के लिए जिम्मेदार, उसके लिए उसका आपको क्या करना है, रखरखाव करना है, उसमें आपको जो भी काम होता है उसमें आपको सहायता करना है। बिजली आपूर्ति प्रतिष्ठानों, ओएचई और आरसी उपकरणों के कुशल रखरखाव और संचालन से जुड़े सभी तकनीकी और संगठनात्मक मामलों के लिए जिम्मेदार। मतलब ट्रेन चलने के लिए बिजली आपूर्ति करना, ओएचई ओवर हेडेड इक्विपमेंट्स, जो भी ओवर हेडेड मतलब ऊपर में जो लाइन गया उसमें जो भी इक्विपमेंट लगे होते हैं उस सब की देख रेख की जिम्मेदारी वो आपको सौंप दी जाती है। उसको दोस्तों जो ऊपर में इक्विपमेंट जो भी लगा होता है ओएचई में, उसको आपको समय समय पर जाके देखना है, चेक करना है। ये सब जो काम होता है वो असिस्टेंट ट्रैक्शन डिस्ट्रीब्यूशन की जो स्टाफ होते हैं उनका होता है। Group D का पंद्रहवां पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट वर्क्स वर्कशॉप, जो कि इंजीनियरिंग के अंदर आता है। इसमें है दोस्तों विनिर्माण में वरिष्ठों की सहायता करना, जो भी आपके सीनियर हैं उनको सहायता करना। पिछला दोस्तों था वो केवल असिस्टेंट वर्क्स था जो कि इंजीनियरिंग था। इसमें दोस्तों असिस्टेंट वर्क्स है वर्कशॉप, ठीक है। तो आवश्यक सामग्री की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए, मतलब जो भी आवश्यक सामग्री है, जो भी वर्कशॉप में ज़रूरत है, उन सब सामानों को उपलब्ध करना। वर्क्स वर्क्स कहने का मतलब है कि जो भी विनिर्माण में नया नया चीज़ें बन रही है उसमें मैन्युफैक्चरिंग में फिटिंग और वेल्डिंग का सारा काम अपने सीनियर्स के देखरेख में संभालते हैं। मैन्युफैक्चरिंग, जो भी मैन्युफैक्चर होती है नई नई चीज़ें, उसमें जो भी काम होता है उसमें आपको हेल्प करना होगा। वेल्डिंग वेल्डिंग भी होता है तो उसमें आपको हेल्प करना होगा। तो यही होता है असिस्टेंट वर्क्स का काम। अब दोस्तों Group D का सोलहवां पोस्ट है ट्रैक मेंटेनर फोर, जो कि सबसे दर्द भरा पोस्ट है दोस्तों। इसमें काम है दोस्तों ट्रैक को बनाए रखना, जिस पे ट्रेन चलती है दोस्तों। आप देखे होंगे कि ट्रेन कितना स्पीड कितना स्मूथली चलती है दोस्तों, वो एक स्टाफ के चलते चलती है, एक ग्रुप जिसका नाम है ट्रैक मेंटेनर फोर। वो जब जाके दिन रात देख रात देखभाल करते हैं उस ट्रैक को, तब जाकर ट्रेन इतनी अच्छी से चलती है। तो आप उनका काम दोस्तों थोड़ा सा कठिन होता है, धूप में करना पड़ता है, बारिश में करना पड़ता है, ठंडा में करना पड़ता है दोस्तों, जो कि हम किए हैं, हम जानते हैं दोस्तों, क्योंकि हम पहले इसी में थे। तो दोस्तों आप थोड़ा सा जान लीजिए इसके बारे में, मैं इसके बारे में अच्छे से बता सकता हूँ क्योंकि दोस्तों मैं इसके बारे में किया हूँ इसका काम दोस्तों। ट्रैक की स्थिति की जाँच करने के लिए ट्रैक के साथ चलना होगा। आपको क्या है दोस्तों कि ट्रैक पे चल चल के रेंज दे दिया जाता है। रात को क्या होता है कि पेट्रोलिंग होता है, पेट्रोलिंग में आपको तीन किलोमीटर रात को चलना पड़ेगा, देखना पड़ता है कि ट्रैक कहीं ट्रैक कहीं टूटा फूटा तो नहीं होता है, किसी का नाइट ड्यूटी किसी का दिन ड्यूटी लगती है इसमें ट्रेन ट्रैक को पेट्रोलिंग करने के लिए। छोटे कामों में भाग लेना होगा, जैसे कि कसिन क्लैंप जोड़ आदि प्रदान करना है, जैसे कहीं भी कोई क्लैंप ढीला हो गया तो उसको जाके आपको कसना पड़ेगा, कहीं रेल टूट गया तो उस, उसको आपको ज्वाइंट होगा, वेल्डर लगाएंगे तो वहाँ पे जाकर आपको हेल्प करना होगा। मतलब जो भी छोटा छोटा काम है उसमें आपको जाके सहायता करना होगा। पटरियों के टूटने पर नज़र रखें, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट काम है दोस्तों, जो कि दिन रात होती है। ट्रेनों की उचित, सुरक्षित और सुगम ट्रैक प्रदान करता है। ये क्या करते हैं, ट्रेन को मतलब स्मूथली चलने का काम कौन करवाता है, ट्रैक मेंटेनर फोर। सुगम ट्रैक प्रदान करते हैं, बहुत अच्छा, जिससे ट्रेन पूरा स्पीड में चलती है, अच्छे से चलती है। ट्रेन लाइन की हर मरम्मत और रखरखाव को देख करना, मतलब लाइन से रिलेटेड जितना काम है वो ट्रैक मेंटेनर फोर करते हैं। दोस्तों इनका काम थोड़ा कठिन होता है, हम किए हैं तो आपको हम बता सकते हैं। तो फिर भी दोस्तों क्या है कि आपको सरकारी जॉब है तो आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आप आइए, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे अगर जो आपके पास क्वालिफिकेशन है आप पढ़िए लिखिए और आगे बढ़िए, जो कि मैं दोस्तों इसी प्रकार से कुछ आगे बढ़ चुका हूँ। अब दोस्तों Group D का सत्रहवां पोस्ट है हॉस्पिटल एट असिस्टेंट। बहुत अच्छा पोस्ट है दोस्तों। ये पोस्ट जो है लड़कियों के लिए सबसे अच्छा है, क्योंकि दोस्तों आपको हमेशा डॉक्टर के नज़र में रहना है, आपको हॉस्पिटल में रहना है, अच्छा आपको ड्रेस अलाउंस मिलेगा, ड्रेस मिलेगा अच्छा से, ठीक है। ये मतलब बहुत अच्छा पोस्ट है, आपको लगेगा कि हम हाँ कोई नौकरी कर रहे हैं। तो इसमें दोस्तों काम क्या होता है कि आपको पेशेंट को देखभाल करना होता है, पेशेंट को देखभाल करना होता है, डॉक्टर जो भी कागज़ वागज़ देते हैं उधर उधर करने के लिए वो आपको करना पड़ेगा। फिर स्टेशन में चिकित्सा सहायता और उनकी आवश्यकताओं को ध्यान रखना, जो भी पेशेंट को सहायता चाहिए उनको आपको सहायता करना पड़ेगा। सफाई चिकित्सा उपकरण, जो भी चिकित्सा करने के लिए उपकरण है जैसे कैंची हो गया, चाकू हो गया, वो सब के आपको साफ सफाई करना पड़ेगा। ये सब काम होता है हॉस्पिटल अटेंडेंस का। तो दोस्तों हमारा ये वीडियो दोस्तों आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा दोस्तों। हम आगे दोस्तों क्या करेंगे कि ये पोस्ट जो है एक एक पोस्ट के बारे में डिटेल से वीडियो बनाएंगे दोस्तों, डिटेल से वीडियो बनाएंगे और एक एक पोस्ट के बारे में आपको अच्छा से बताएंगे कि अच्छा से मतलब क्या काम होता है उनका। तो दोस्तों इसलिए दोस्तों हमारे चैनल को आप जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों, क्योंकि हम आपके लिए आगे और भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों आगे भी इस टाइप की वीडियो और पाने के लिए जरूर सब्सक्राइब करें चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।